हम्म, मधुर पता है सुनने में मजाक लगता है, मैं बताता हूँ इस, क्योंकि मेरी ना लगभग रोज कई सौ बच्चों से बात होती है और ना डेली बेसिस, मतलब कॉल पे मिल करके वो बेसिक फैक्टर्स जो होते हैं ना करियर चूज करने के, एक कोर्स चूज करने के लिए, या तो पेरेंट्स का प्रेशर या पीयर प्रेशर, जैसा करण ने बोला कि भाई दुग्गल ने भर दिया तो मैंने भर दिया।
हम्म हम्म
क्लियर, मतलब ये बिल्कुल सच बात है और हर आदमी का है, या गर्लफ्रेंड का या बॉयफ्रेंड का या कोई ऑल्टर मोटिव होता है कि मेरे को उसी जगह में जाकर कुछ करना है। मतलब इसके अलावा मेरे को कोई ये सौ में से सत्तर से अस्सी परसेंट लोगों में मेरे को मिलता है।
हम्म हम्म
मतलब जैसे मैं तो स्टडी अब्रॉड में भी हूँ तो उसमें भी यही सीन है कि भाई मेरे को यहाँ जाना है, इतने पैसे हैं, मेरे को पहुंचा दो। बहुत कम लोग हैं मेरे को ये पर्टिकुलर कोर्स करना है। फॉर एग्जाम्पल कितना मुश्किल हो जाता है, एक बच्चा है जिसने एरोस्पेस किया है, बीटेक इन एरोस्पेस इंजीनियरिंग, अब बच्चा इंटरेस्टेड है वही एरोस्पेस करने के लिए मास्टर्स बाहर, अब उसका बजट नहीं है बिल्कुल भी, तो क्योंकि एरोस्पेस बहुत ही महंगा कोर्स है, अगर आप अब्रॉड से करते हो बहुत ही कॉस्टली, मेरे ख्याल इंडिया में भी बहुत कॉस्टली है।
हम्म हम्म हम्म
तो अब उसमें तो बच्चा जा नहीं सकता। अब हम ढूंढते हैं कि सेकंड बेस्ट क्या है, तो सेकंड बेस्ट जैसे कि लोगों को पता ही नहीं है, एयरलाइन मैनेजमेंट का एक इतना जबरदस्त कोर्स है, वो भी एक साल की मास्टर्स है, दैट्स इट, और बहुत ज्यादा कॉस्टली नहीं है, मतलब उतनी नहीं है जितना आपको शायद आईआईएम के आसपास पड़ेगा, उतना ही पड़ेगा बाहर जाकर के करना।
हम्म
और सोचो मतलब इंडिया में कितना स्कोप है, मैंने क्योंकि मेरे फ्रेंड्स वगैरह एयरलाइंस में बहुत फकअप्स होते हैं बैकग्राउंड में, आपको पता नहीं होता, फ्लाइट डिलेज ये वो, किसी को बंदा कहाँ पहुंच गया, कहीं बैगेज पहुंच गया।
राइट
तो मतलब ये इंडस्ट्री में मैंने आज तक ये नहीं देखा कि ऑर्गेनाइज्ड स्टडी हो कि भाई मैं इसी की तैयारी कर रहा हूँ कि एयरलाइंस को कैसे मैनेज करते हैं, उनके स्केड्यूल्स को, स्टाफ को, एक्स वाई जेड, मतलब बहुत सारी चीजें हैं उस कोर्स में। तो पता ही नहीं है कि ऐसा भी कोर्स होता है। कितना नया प्रोफेशन है, कल को कोई इसमें मास्टर्स करता है और वापस आता है इंडिया करने में, उसको मतलब मैं कहता हूँ चुटकियों में जॉब लगेगी और अच्छे लेवल पे लगेगी सीधा, क्योंकि जितने भी लोग घुसते हैं बिल्कुल बेस लेवल से घुसते हैं, जहाँ नौकरियां होती है बीस पच्चीस हजार की, तीस हजार की मैक्सिमम।
हम्म
उधर पैसा है ही नहीं अगर आप पायलट नहीं हो तो। पायलट हो तो बात अलग है, लेकिन पायलट तो बस एक ही बंदा है जो प्लेन उड़ा है, उसके अलावा पचास हजार चीजें हैं एयरलाइन मैनेजमेंट में,
राइट
सही बात।
तभी इतना साफ दिखता है। तो मतलब वो वो ऑल्टरनेटिव्स वो दिखता ही नहीं है, क्योंकि वो जो मोटिवेटिंग फैक्टर्स होते हैं वो ही डिफरेंट होते हैं।
हम्म
वो बिल्कुल एग्जैक्टली वो जो इंफॉर्मेशन गैप है वो बहुत ही बड़ा है, और अप्रोच का भी गैप, क्योंकि मुझे लगता है कि प्रॉपर गाइडेंस ही नहीं है मार्केट में, खास करके इंडिया में। यूएस में तो सौ साल से चल रही है, जो मैं पढ़ा सब कुछ जाना स्टडी करी इस बारे में, सौ साल से भी ज्यादा बोलूंगा, एटीन हंड्रेड्स में यूएस में स्टार्ट हो गया था इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के टाइम पे, लेकिन इंडिया में अभी तक वो चीज हिट करी ही नहीं है।
हम्म नहीं हो नहीं भी ना तो लोग लेने भी नहीं जाते।
बिल्कुल।
मतलब लोग इन चीज जो आपका मतलब यार पूरी लाइफ डिफाइन करने वाला है कि around thirty forty fifty sixty years आपको उस चीज में देने हैं, हम लोग उस चीज को नॉर्मली सिर्फ किसी से पूछ पाछ के कि चलो ठीक है देख लो।
राइट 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 और टेक्निकली भी ना मतलब इसमें होता है कि सबसे पहले आपको जाना चाहिए आप नाइन्थ क्लास में हो।
हम्म।
राइट।
आपको समझना चाहिए कि भाई मेरे इंटरेस्ट क्या है, मेरा एप्टीट्यूड कैसा है, क्योंकि तब तो बिल्कुल ही प्रिमिटिव स्टेज है, तो आपको अपने बारे में ही कुछ नहीं पता होता। मैं कहता हूँ फिर भी ग्यारहवीं बारहवीं वाले को दिमाग बनने लगता है कि चलो ये कर सकता हूँ, ये नहीं कर सकता, अपनी कैपेबिलिटीज दिखती हैं। अगला आप लेते हो इलेवन ट्वेल्थ के बाद, मतलब जो कहते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होता है टेक्निकली कि आप जाओ, आप प्रॉपर गाइडेंस लेकर के आओ, करियर्स एक्सप्लोर करके आओ, क्योंकि आज के टाइम पे चार पांच हजार से ज्यादा ऑप्शन है।
Right.
फिर
बात यह है कि मतलब बाद में वही एक साल दो साल खराब करने से अच्छा है पहले के छह महीने खराब कर लो बारहवीं के बाद।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली और हम तो
मतलब खराब नहीं इन द सेंस कि यूटिलाइज कर लो।
राइट मतलब हम तो जैसे सक्सेस केसेस के बारे में बात कर रहे हैं ना भाई, इसके मतलब ये तो बिल्कुल ये कहो कि टिप ऑफ द आइसबर्ग है, नीचे कितने फेलियर केसेस बनते होंगे जो हम जानते ही हैं अपने नेटवर्क में कि कोई कर पाया, कोई नहीं कर पाया, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो तो ऐसे भी सीन होते हैं। तो मे बी वहाँ राइट फिट ढूंढना बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है।
But how does practically how does one even go about this? मतलब अगर मैं सोचूं सोलह साल सत्रह साल की उम्र में पता ही नहीं है कुछ, तो बंदा डिसाइड कैसे करेगा, राइट?
बहुत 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 मतलब मैं बता दूं मधुर, बहुत सेट प्रोसीजर है, क्लियर कट सेट प्रोसीजर है।
हम्म।
आप जाओ, पहले आप जा करके एक, एक डिस्कशन करते हो बंदे के साथ प्रॉपर। उस डिस्कशन क्या होता है ना कि ब- बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। मेजरली अगर होता है कि एक एक फैक्टर्स आपसे रिलेटेड होते हैं, एक फैक्टर्स मार्केट से रिलेटेड होते हैं, और कुछ कहेंगे कि एक्सटर्नल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, और इसमें मतलब आगे जैसे फर्स्ट उसमें आप बातचीत करके पता लगाते हो कि बंदे का बैकग्राउंड क्या है, फैमिली स्टेटस क्या है, सारी, क्योंकि इससे भी बहुत मैटर है। फॉर एग्जाम्पल, पूरे आप जब पूरे अपने सेशंस कंप्लीट करते हो, सारी चीजें करते हो, आपका निकलता है कि आपको मेडिकल फील्ड में जाना चाहिए, बट फैमिली बैकग्राउंड ऐसा है ही नहीं कि भाई मैं एक करोड़ डेढ़ करोड़ रुपए लगा सकूं, तो फिर वो ड्रॉप करना पड़ता है। लेकिन मेडिकल फील्ड का मतलब सिर्फ डॉक्टर नहीं है ना, मेडिकल फील्ड में आपकी नर्सिंग भी आती है, डेंटिस्ट्री भी आती है, फिजियोथेरेपी भी आती है, कायरो भी आता है, हजार चीजें और आती हैं।
हम्म।
तो यहाँ से वो ओपन होता है स्कोप कि आप खाली उस टेस्टिंग के बेसिस पे भी नहीं कर सकते, और खाली आप सिर्फ तीर तुक्के में मेरा इंटरेस्ट है मैं कर सकता हूँ नहीं कर सकता उस बेसिस पे भी नहीं कर सकते। तो जब आप पूरे प्रोसेस से गुजरते हो ना, हंड्रेड एंड ट्वेंटी परसेंट ही होता है कि आपको अपना रिस्पॉन्स मिलता ही मिलता है कि हाँ यार, और उसमें कंफ्यूजिंग होता है कि ये टॉप थ्री चीजें हैं जो मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ।
हम्म। ओके।
उसके बाद उसमें आगे जाना चाहिए। तो वो पहला एक बेसिक डिस्कशन होता है, फिर आप टेस्ट से गुजरते हो, और टेस्ट भी एक तरह के नहीं होता, एक इंटरेस्ट का टेस्ट होता है आपका, एक एप्टीट्यूड का होता है, फिर आपकी एक पर्सनालिटी का होता है। तो इन सब टेस्ट का एक कॉम्बिनेशन होता है, वो निकलता है, उसमें कुछ स्कोरिंग निकलती है, उस स्कोर के बेसिस पे आपको लगता है कि यार फॉर एग्जाम्पल बंदा एक्सट्रोवर्ट है, और एक्सट्रोवर्ट होने के साथ साथ बंदा अपने चीज़ों को ऑर्गेनाइज बहुत अच्छे से नहीं कर पाता, क्रिएटिव स्पिरिट है, और ये सारी चीज़ें मतलब ये एक कॉम्बिनेशन बन करके निकलता है, ये एक पर्सनालिटी का पार्ट हो गया। फिर उसमें एप्टीट्यूड जोड़ा जाता है, तो एक लंबा सा चिट्ठा बनता है। फिर वो बंदा आपको पूरा समझाता है कि ये चीज़ें हैं, आपको आपकी पर्सनालिटी के बारे में बताता है, फिर उसके साथ राइट फिट निकालता है, फिर आपके सारे जो पर्सनल फैक्टर्स है उसके साथ रिलेट करके फिर आपको ऑप्शंस दिए जाते हैं कि यार ये ये प्रोफेशन आपके लिए ठीक है।
Got
फॉर एग्जांपल लॉ, उसका नेक्स्ट स्टेप होता है कि जब आप और सेशन में बैठते हो कि वो लॉ के लिए आपके आइडेंटिफाई करके देता है कि भाई लॉ में ये ये कोर्सेज है जिसके लिए आप जा सकते हो पढ़ाई करने के लिए।
hmm
फिर आपको आगे चाहिए तो वो बंदा वर्कआउट करता है कि उसमें भी ये बेस्ट कॉलेजेस है जिसमें आपका हो सकता है, तैयारी शुरू करो। बहुत ही मतलब स्ट्रक्चर्ड, मतलब मैं अमेज्ड हूँ कि इतना सही प्रोसेस है, इतना develop.
So process exists, a standardized process exists basically, but how just to get to that end user is the
Exactly, exactly लोग ही नहीं है करने वाले। मैं बताता हूँ स्कूल में क्या होता है, सबसे फुद्दू चीज क्या है स्कूल के अंदर कि भाई आपके एप्टीट्यूड और आपके एप्टीट्यूड मतलब आपका मार्क्स, आपके मार्क्स के बेसिस पे you are decided कि आपका ये करियर है, साइंस है, कॉमर्स है, ये।
hmm hmm
एंड मैं मतलब बोलूँगा कि सिस्टम के अंदर इतने फुद्दू चीज है कि एक टेस्ट होता है जिसमें जो सीबीएसई नहीं दे रखा है कि भाई इस टेस्ट को करो और इससे करियर डिसीजन हो जाता है, जबकि वो सिर्फ एप्टीट्यूड बेस्ड है और एप्टीट्यूड सिर्फ एक बस छोटा सा पहलू है उसको डिसाइड,
अच्छा
छोटा सा पार्ट है।
करेक्ट
बहुत छोटा। तो अब सिस्टम के अंदर ही फ्लॉज है तो फिर क्या कोई करेगा। और हमने तो अपनी आँखों देखी देखा ही है कि भाई ये एप्टीट्यूड के बेसिस पे आपका क्लियरली बच्चों के बीच में भी डिसाइड हो जाता है, भाई इसके नंबर नहीं आए तो ये इसमें, इसके नंबर आए तो ये इसमें।
हाँ बेकार है ये।
तो ये तो मान लो कि जो आर्ट्स करो तो गधे का बच्चा है,
<laughs>
कि सबसे गधा बच्चा होगा उनके हिसाब से वो आर्ट्स कर रहा है। और मुझे लगता है कि एप्टीट्यूड इतनी कोई बड़ा फैक्टर होता नहीं है, उससे भी बहुत बड़े-बड़े फैक्टर्स होते हैं जब हम काम करने जाते हैं किसी, किसी भी कॉर्पोरेट में।
that's true.